नमस्कार किसान भाइयों, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हमने लहसुन में जो चारा मार दवाई छाटी थी, उसके आठ दिन बाद मैं आपको वीडियो बनाकर बताऊंगा कि उस दवाई ने लहसुन में काम किया कि नहीं, कैसा चारा जला, कैसा नहीं जला। तो उस हिसाब से आज हमें पाँचवा दिन है और आप पाँचवें दिन में लहसुन में जो चारा है वो आप देख सकते हैं। जो हमारा चारा था वो थोड़ा बड़ा हो गया था, लेकिन आप देख सकते हैं किस प्रकार से उसने दवाई ने जलाया है। किसान भाइयों, इससे क्या है, बहुत लाभ होने वाला है, क्योंकि इसमें बहुत मेहनत लगती है उखाड़ने में, बड़ा बड़ा चारा हो जाता है, हमारी लहसुन कमज़ोर हो जाती है। आप देख सकते हैं उसके बाद थोड़ी निंदाई भी की है हमने, और मैं आपको बता रहा हूँ, मैं आपको उस दवा को भी बताऊंगा इस वीडियो में हमने कौन सी दवाई छाटी थी, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो। तो आप देख सकते हैं इसमें चीला अरपट हो गया था, किस प्रकार से चीला जड़ा हुआ था, एक सिरे से पूरा खेत लबालब भरा था चारा से। ये चीला बोखना मतलब बहुत तरह का चारा था, आप देख किस प्रकार से सड़ा गया है। वो अभी चार से पाँच दिन हुए हैं बस दवा छांटे, इस दवाई ने कमाल कर दिया हमारे। आपको देख सकते हैं इसमें जो राई थी वो भी थी, मैं आपको राई बता रहा हूँ, जो सरसों बोलते हैं उसको, वो भी जला दी इसने। और सभी तरह का चारा जल गया है। और अधिकतम जो हमारी लहसुन थी उसमें ज़्यादा फ़र्क तो नहीं पड़ा, लेकिन थोड़ा पीलापन तो आया है, लेकिन वो भी ख़त्म हो रहा है। आप देख सकते हैं ये राई भी जला दी है। और गेहूं की हमने जो धड़ से दवाई छाटी थी उसमें गेहूं के कुछ कुछ पत्ते जले हुए, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वापस से रिकवर हो जाएंगे। तो किसान भाइयों, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब कर ले, ताकि मैं आपको अच्छे अच्छे जानकारी देता रहूं समय समय पर। तो आप देख सकते हैं ये इतने हमने निंदाई करी है, बाद में ये सूखा चारा उखाड़ा है। और अब मैं आपको वो दवाई बता दूं जिस दवाई से हमें ये फ़ायदा हुआ है। कई किसान भाई कहते हैं कि आपका चारा बड़ा हो गया है, आपका चारा नहीं जलेगा, लेकिन इस दवाई ने सब चारा जला दिया। और आप देख सकते हैं ये डब्बी पड़ी हुई, हमने इसी को छांटा था। और इसका हम आपको नाम बता दें, इसका नाम ऑक्सीकिल नाम है इसका, जिसमें जो टेक्निक है वो आप देख सकते हैं, धानुका कंपनी की है। और ये जो है ये पचास एम एल की थी और ये बीस लीटर वाले पंप से दो पंप बनी हुई थी, पच्चीस एम एल मिली थी। और इसकी कीमत सौ रुपये में आई हुई थी, है ना, हम्म? सौ में। तो सौ रुपये की डब्बी थी, इसने कमाल कर दिया, दो पंप दवाई बनाई और हमारा सभी तरह का चारा जला दिया। तो आज के लिए इतना ही। जय जवान जय किसान।